हुआ है हलो दस्तों नमस्कार आज के वीडियो में आप सबका स्वागत है तो दस्तों आप लोग कैसे हैं उमीद करते हैं सब को ठीक होंगे तो दस्तों आज के वीडियो में आप लोग को दिखाएंगे एक अजीव साट मस्रूम जो जंगल में मिलता है वह जस्ट आलू जैसा ही दखता है फर से रुगडा तो उसको नहीं बोलते हैं कुछ और ही बोलते हैं हम लोग का बस घर में जो पकार हैं उसको दिखाएंगे और दूसरा वीडियो में आप लोग को दिखाएंगे कैसा जगा पर निकलता है वो मसरूम और कैसा उसको हम लोग चुनते हैं वो आप लोग को दिखाएंगे तो चलिए अभी पकाएंगे और कैसा पकाएंगे वो सराब को दिखा रहे हैं तो वीडियो में बने रहे हैं तो दोस्तों देख सकते हैं यही वो मस्रूम है बिल्कुल आलू की जैसा दीक रहा है इसको छोटा-छोटा टुकडा करने के लिए यह देख रहे हैं पत्थर से क्रश कर रहे हैं इसको देख सकते हैं किस तरह से क्रश किया जा रहा है इसको हम लोग छोटा-छोटा टुकडों में काट करके भी पका सकते हैं लेकिन क्रास करके पकाने से उसका टेस्ट थोड़ा ज़्यादा आता है और यह देख सकते हैं इसको पकाने के लिए अभी चुला में आग जला रहे हैं में आग जया जोग जए जुदंग सकते हैं कर दो कर दो कर दो हाई तो दस्तों खाना रेडि हो गया और अभी हम लोग खाने वाले हैं उससे पहले मैं आज इस परिवार में रहता हूं वो परिवार का परिचे देना चाहता हूं क्योंकि बहुत कोई कॉमेंट में हमको बोलते थे कि अपना घर में कौन-कौन रहते हैं और फ़ड़ा परिचाय देने से अच्छा होगा तो आज मैं आप लोग को सारा परिचाय बताऊंगा कौन-कौन हम लोग रहते हैं यह परिवार में तो सबसे पहले यह देख सकते हैं यह दादी माँ है अब लोग को और यह फादर लो है नमस्कर और यह ब्रदर लो है इदर हलो और यह मादर लो है और यह तो मेरा मिसेस है और यह मेरा भंजी लगते हैं यहां रादी है हम लोग के साथ और यहां से देख रहे हैं फदर लोग का यह लोग पांच भाई बहन थे पर अभी वर्तमान में तीन बहन है और एक भाई था जो बुजर गये लेकिन उनका परिवार है अभी फिलहार को लोग पुन्य में रह फदर लोग का वह दो जन तो यही गाव में रहते हैं और रेजन जो है वह यूजर्से का न्यूजर्सी सीटी में रहते हैं मैं आप लोग को उसका फोटो मैं सेर करके दिखा वे रहा हूं तो यही है देख लिए आप लोग यही यूजर्से में रहते हैं तो ठीक है चलिए हम लोग अभी डिनर करते हैं देख सकते हैं सब को यह हम लोग डिनर के लिए बैट गए हैं और यही वो मस्रूम है जो पकाए थे और यह यलो राइस है और एक बात हम बोलना भूल गए थे यह जो देख रहे हैं मेरा ब्रदर इनलो जो है यह राची में रहते हैं अपना परिवार के साथ और वहाँ पर जॉब करते हैं और वहाँ पर इस से चोटी वाली मेरा सिस्टर इनलो भी वही रहती है वो भी वहाँ राची में जॉब कर करती है करती है कर दोस्तों आज क्यविडियो हम यहीं पे खत्म करते हैं विडियो अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करदीजिये और कॉमेंट किजिए और अगर आप नाया देख रहे हैं मेरा वीडियो तो सस्क्राइब जरूर कर दिजिए मेरा चैनल को फिर मिलेंगे ऐसा ही देशी वीडियो के साथ तब तक अब सबों को बाई